हेलो गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टो माई चैनल राहूल ब्लॉक तो गाइज आज मैं जा रहा हूँ रैपिडो में काम करने के लिए और आज मैं पार्ट टाइम ही काम करूंगा और अभी टाइम सुबह के 6 बज गया है और बाहर बहुत जादा ठंड है और बहुत है तो चल के इसको मैं पिक कर लेता हूं और मैंने कस्टमर से भी बात कर लिया है इससे पहले भी मुझे एक राइड मिला था लेकिन वह बंदा बार बार कैंसल कर रहा था राइड तो उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता था तो फिर मैंने वहां से लोकेशन चैंज किया उसके ब बूकिंग करता था तो मेरे पास राइड आती थी क्योंकि इसके इस लुकेशन के आज पास में और कोई राइडर नहीं है मैं ही हूं तो इसलिए बार-बार मेरे पास आ रहा था और मैं जब एक्सेप्ट कर रहा था तो इस तरह मुझे नुकसान हो रहा था इसलिए मैंने दूसरा लोकेशन चैंज कर दिया ठीक है उसके बाद मुझे दूसरा राइड आई तो ठीक है अभी इस राइड को मैं पिक अप करने के लिए जा रहा हूं और देखते हैं फिर इस राइड पर कितना अर्निंग होता और यह कहां के राइड हर बार से मोटी पी आएगा क्योंकि तो काइच पहला राइड मैंने कंप्लीट कर दिया और इस राइड पर मुझे मिला 62 रूपया मिला ठीक है और यह था इसका डिस्टैंस था आठ पॉइंट त्रेपन किलिमेटी अनिकि सारे 8 किलिमेट का डिस्टैंस था अब मुझे बेट करना परेगा दूसरी रा यह राइड थोड़ा आउट लुकेशन का पर गया था तो मुझे नहीं लगते हैं से राइड आएगी यहां से मुझे न एक से दो किलिमेटर मुझे अंदर और जाना परेगा दूसरा राइड मिल गया यहां से और अभी मुझे पांच मिनट भी नहीं हुआ था उस करकी दिखाऊंगा आपको कि यह कितना किलिमेटर का राइड था और इसमें मुझे पैसे कितना मिलता और रैप्टो अपना कमेशन कितना लेता है ठीक है हां सराफ हो लाग्यार वेलिए यहवारली रैट विकंपवलीट कर दिया और इस रैट पर मुझे मिला है 50 रूपिया और यह 6.94 किलो मिट्र था यंकि 7 किलो में राइट था और 7 किलो में मुझे 5. 50 रूपया मिला कस्टमर का बिल 64 आया था और बांके पैसा 13 रूपया रेप्टों ने काट लिया मेरे बॉलेट से तो काई रेप्टो में मुझे फिर से बुकिंग मिल गया है आज ज्यादा टाइम मुझे बेट नहीं करना पर रहा ऑडर के लिए और सुबह सुबह का टाइम इतना ज्यादा ठांड लग रही है न मैं तो सोच रहा था कि पता नहीं बुकिंग आएगी कि नहीं आएगी लेकिन वान टू थिरी जीरो किस जगह पर रोगना सर आपको किस जगह पर रोगना आपको लुकेशन सर आपको यह भी खतम हो रहा है कि 120 यह वाली लाइन है लेप्ट साइड है लेप्ट लिए लूना कि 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 अभी टाइम आठ बज गया है और अभी जाके तोड़ा मौसम फ्रेश हुआ जब मैं मोहाली में था तो वहां पर बिल्कुल ही कुछ ने दीख रहा था बहुत ज्यादा धूंद लगा हुआ था मैं सोच रहा था कि इतना ठंड में सुभा सुभा राइड नहीं आएगी लेकिन मुझे अभी बैक टू बैक राइड मिल रही है रैपडो में क्यूंकि अभी का जो यह टाइम है ना स्कूल कॉलेज और ऑफिस का टाइम है तो इस थोरा ज्यादा राइड मिलती है कि अजी को अब इस अभी मेरे गोपरो की बैटरिक बिल्कूल डाउन हो गया था और मेरा गोप्रो भी बंद हो गया था तो मेरे पास डबल बैटरीग है तो एक बैटरिक में फुल-चार्ज करके लाया था तो अभी मैने गोप्रो की जो ड जाला जो मैंने उसको फुल चार्ज करके लाया था और यह बैटरी चलेगी जब तक मैं काम करूंगा तब तक चलेगा उसके बाद मुझे रैपिटो में राइड आ गया और उसी को मैं करने के लिए जा रहा हूं कस्टमर से मैंने बात भी कर लिया है इसको 23 सेक्टर जाना है कि और ट्री एठाइब कि आपका लुकरेशन यहीं पर खतम हो रहा सर कि यहीं पर लोग दूना थर्टीनाइन नैंग का अभी मैंने इस राइड को कंप्लीट किया और उसे पहले ही मेरे पास राइड आ चुका था तो मैंने और आइड बुकिंग ऑन करके रखा था इसलिए मेरे पास पहले राइड आजाते राइडक नहीं भी होता तब ही आ जातिये तो आप जाएंगे नहीं तो फिर आप राइड कैंसल कर एक अचा ओनलाइन पैड है क्या सर आप यह जो राइड आया था वो आदमी मेरे आने से पहले ही निकल चुगा तो मैंने उसे कॉल पर बात किया तो उसने वो लगिए आप मेरा ओटीपी ले लो फॉन पर और अपना ओटीपी डाल के आप राइड कम्पलीट कर लो और आपके पैसे आ जाएंगे वो कह रहे थी कि ऑन online pad है तो देखते हैं मैंने OTP डाल दिया है और राइड मेंने चालू भी कर दिया हूं 3.5 km कटी स्टेन्स है तो देखते है इस राइड पे पैसा मलता है चै अगर वह online pad किया हो होगा तब तो मुझे मिली जाएगा और अगर कैस होगा फिर तो मेरा ही नुकसान हो जाएगा रैप्टियों को कमिशन मुझे अपना जेव से देना परेगा वैसे यह आदमी मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि इन्होंने सोचा कि वो बंदा इतना दूर से आया होगा उसका पेट्रियॉल खर्चा हुआ होगा तो यह सोचा कि मैं OTP दे के इसका राइड कंपलीट करवा देता हूँ ताकि इसको पैसा मिल जाए तो यह भी एक रिस करके इसने पैसा दिया है कि नहीं तो गाइड सच में इस आदमी ने ऑनलाइन पैड कर दिया था और यह पैसा 27 रुपया मेरे बॉलेट में एड हो गया और मुझे नोटिफिकेसन मिल गया मैं तो सोच रहा था कि फालतु में अगर सारह 3 किलिमेटर में चले जाओं अगर व कि नौ बज गया है और एक घंटा बांकी है दस बजने में मैं दस बज तक काम करूँगा तो देखते हैं अब यहां से कब मुझे बुकिंग आती है मुझे यहां से राइड मिल गया और इस राइड में मुझे पांच रुपया एक्स्ट्रा मिलेगा पिक करने के लिए जब ride आया था उसे time लिखा हुआ था इसका मतलब इसका long pick up है तो वही 3.4 km का pick up है और मुझे 5 रुपया मिलेगा सिर्फ सारे 3 km pick करने का इस ride को मैं cancel करने वाला था क्योंकि सारे 3 km का pick up था और सारे 3 km का मुझे सिर्फ 5 रुपया मिल रहा था रैपडो के तरफ से customer को pick करने के लिए तो मैंने अभी customer से बात किया और मैंने अपनी problem बताया उसको कि मैं आप से दूर हूँ 4 km हूँ और मुझे थोड़ा time लग जाएगा तो उन्होंने बोला कि ठीक है आप जल्दी आजाओ बेसक आप मेरे से extra charging ले ले लेना तो मैंने उसको done कर दिया है और अभी जा रहा है कि आप 41 बनाव का पिमेंट एक सेकेंट एक सेकंड देता हूँ इस पे करता हूँ आप मुझे फिर से बुकिंग आ गया और इस बुकिंग में मुझे से तीन रुपया पीक अप करने का मिलेगा और पतानी इसका पीकप कितना होगा थिर पॉइंट टू किलोमेटर है और में मुझे सिर्फ तीन रुपया मिलेगा पिक करने के लिए इस राइड को जो मैंने अभी कम्पलीट किया उसको मैंने सारे तीन कुलिमेटर पिक करने के लिए आया था तो वो पहले ही बोल रहे थे कि मैं आपको एक्स्ट्रा पैसा दे दूंगा थुरा जल्दी आ जाओ तो भया ने दिया है मुझे एक्स्ट्रा पैसा इसका फोटी वन रुपया भी लाया था और इन्होंने मुझे सत्तर रुपया दिया अभी टाइम सारे नौ बज गया है और इस राइड को कम्पलीट करते करते दस बज जाएगा तो साइद हो सकता यह मेरी लास्ट राइड हो और इसके बाद में ओफ ड्यूटी कर लूँगा और दिखाओं को आपको कि मैंने कितना अर्णिंग किया और मुझे इंसेंटिव कितना मिला मुझे इंसेंटिव भी मिला है आप क्या है मैटम है को टीपी कि अज़ा कि अपिछ टीप्टीफाइव ओनलाइन करेंगे है किसी में कर दो आप करता ओं हाँ जी ठीक है मैं तो तो गाइज अभी टाइम हो गया है 10 बज कर 15 मिनट और यहां से मैं अपना ड्यूटी करता हूं और और मैं आपको दिखाता हूं कि आज मैंने कितना घंटा काम किया और कितना अर्णिंग हुआ तो आज की अर्णिंग होई है 598 रुपया और मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने आज कितना राइड कंपलीट किया ठीक है तो आप देशकते हैं मैंने 9 राइड कंपलीट किया है और मुझे 230 रुपया इंसेंटी बॉनस भी मिला है 9 राइड मैंने कंपलीट किया उसका मुझे 368 रुपया मिला है और 230 रुपया मुझे इंसेंटी मि मिला कर आज का जो मेरा अर्णिंग हुआ वो 598 रुपिया हुआ 600 रुपिया समझ लो मैंने सुबह में 6 बजे लॉग इन किया था और अभी टाइम 10 बज कर 15 मिनट हो गया है तो लगबग मुझे 4 घंटा हो गया काम करते हुए और 4 घंटे में जो अर्णिंग हुआ वो 598 रु कुछ रहा था कि ठंट का मौसम है तो राइड नहीं आएगी लेकिन मुझे आज बैक टू वैक राइड मिलती रही और मैं अच्छा खासा टार्गेट कंप्लीड कर दिया जिसके वैजे मुझे 230 रुप्या इंसेंटी बॉनस मिला तो आज के वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को भी सस्क्राइब कर दो क्यूंकि मैं इसी तरह का इंफॉर्मेटिक वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आता रहता हूं अगर आपको हमसे कुछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं तो मिलते हैं फिर किसी नहीं फ्रेस वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई